गाजा में जंग के हाला तब इस्राइली सेना के खिलाफ होते जा रहे हैं क्योंकि हमास की सेन निशाखा अलकासिम ब्रिगेड और अलकुज ब्रिगेड इस्राइली सेना को तगड़ा नुपसान पहुचा रही है चाहे वो आईडियफ के टैंक्स को रॉकेट लांचर से उड़ाना हो या फिर बूवी ट्रैप में फसा कर इस्राइली सेनिको को मारना या फिर स्नाइपर आपरेशन में घात लगा कर दूर से ही इस्राइली सेनिको का काम तमाम करना हो इन सब हमास के हथकंडों से इसराइली सेना को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है और अब इसी कड़ी में इसराइली सेना को गाजा में अभी तक का सबसे बड़ा जटका लगा है। अलकासिम ब्रिगेड ने एक ड्रोन फुटेज जारी करके इस हमले की पुष्टी की है। उसका कहना है कि इस तरह के हमलों से इसराइली सेना ने गाज़ा के कई इलाकों से अपने जवानों को वापस बुला लिया है। इसके अलावा इसी दौराण अलकासिम ब्रिगेड ने इसराइली सेनिको पर तल अल हवा में एक स्नाइपर आपरेशन भी किया है जिसमें आईडियाफ के एक जवान की मौत हो गई है। और जब ये हमला हो रहा था उसी दौराण जबालिया कैम्प में अलकासिम ब्रिगेड के लड़ाकों ने इसराइली सेनिकों के जमावडे पर एक शौर्ट रेंज मिसाईल से हमला कर दिया। इसी दौराण खान यूनिस शहर के बानी सुहेला इलाके में अलकासिम ब्रिगेड के लड़ाकों ने एक घर में बारूद बिचा कर उसे उड़ा दिया। इस घर में इसराइली सेना की एक यूनिट मौजूद थी और इस हमले में इसराइली सेना को कई जवानों का नुकसान हुआ है। और इसी इलाके में अलकासिम के लड़ाकों ने इसराइली सेना के इंजिनिरिंग कॉप्स के एक जवान को गोल इमार दी। वहीं दूसरी तरफ अलगुरेज में अलकुज के लडाकों ने इसराइली सेना के एक ड्रोन को निशाना बना कर उसे मार गिराया साथ ही जायतुन इलाके में अलक सा मार्टर ब्रिगेट के लडाकों की आईडियफ से जड़ब भी हुई है और इसी इलाके में अलकुज ने इसराइली सेनिकों पर भी हमला किया है ये सेनिक जाय टाउन के दक्षिन में गली नमबर 10 के पास घुम रहे थे तब अलकुज के लडाकों ने उन पर हमला कर दिया लेकिन इन सभी के बीच बड़ी बात ये है कि खान यूनिस के पश्चिम में इसराइली सेना पर बड़ा हमला हुआ है यहाँ पर अलकुज के लडाकों ने आईडियफ पर हैवी कैलिबर मोटर से गोल एदा गे है और इस हमले में आईडियफ के मरकावा टैंक पर भी आरपीजी गोलों से हमला हुआ है